Hello and welcome in multiple classes. Today we discuss about the quadratic equation of class 10th. अगर आपको वीडियो में कोई दिक्कत हो रही है, अब थोड़ा ब्लर दिख रहा है, तो वीडियो क्वालिटी कृपया आप बढ़ाएँ, 360 या 480 पर कर दें पीएम, आपका बेटर हो जाएगा। And if you like this video, share and subscribe this channel. ठीक, आते हैं हम सवाल पे। A train travel 360 kilometer at uniform speed. If the speed has been 5 kilometer per hour more, it would have taken 4 hours less for the same journey. Find the speed of the train. एक ट्रेन है बेटा, वो 360 किलोमीटर ट्रेवल कर रहा है। कितना ट्रेवल कर रहा है? टोटल डिस्टेंस कितना हो गया? टोटल जो हमारा हो गया, टोटल डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस हमारा हो गया 360 किलोमीटर बेटा। और हमारी जो वेलोसिटी है क्या, uniform. If uniform velocity, uniform velocity को हम मान लें वी, यूनिफॉर्म वेलोसिटी को हम मान लें इक्वल टू वी। कह रहा है if the speed has been 5 kilometre more, 5 kilometre hour more, if speed को 5 किलोमीटर बढ़ा दिया जाता है, it would be taken 1 hour less for the same journey, find the speed of the distance. तो पहले हमको स्पीड मिल गया और स्पीड मिल गया और डिस्टेंस मिल गया। तो टाइम इक्वल टू क्या होता है बेटा, speed equal to distance upon time. तो time equal to distance upon क्या हो जाएगा, स्पीड। तो हमारा हो गया बेटा, आपको अच्छे से दिख रहा है, एक मिनट देख लेते हैं। ठीक है बेटा, तो हमारा क्या है, डिस्टेंस कितना है 360 किलोमीटर एंड स्पीड कितना है वी। अब बोल रहा है अगर इसमें 1 आवर माइनस हो जाएगा और स्पीड को बढ़ा दिया जाएगा तो हम एक घंटा पहले पहुंचेंगे। तो हमको क्या पता है, speed equal to distance upon time, cross multiply हो जाएगा, distance equal to Distance equal to speed into time. Distance हमको क्या आता है? 360 किलोमीटर। कह रहा है स्पीड को 5 किलोमीटर पर आवर इंक्रीज कर दिया जाए। स्पीड को क्या कर दिया जाए? 5 किलोमीटर पर आवर इंक्रीज कर दिया जाए बेटा, ठीक है। 5 किलोमीटर पर आवर मतलब अगर v है तो v को प्लस 5 कर दिया जाए स्पीड, तो टाइम क्या हो जाएगा? ये जो टाइम है 1 आवर लेस हो जाएगा, 5 kilometre per hour. Time 360 upon v minus 1 हो जाएगा बेटा, ठीक है। 360 v plus 5, 360 upon v minus 1 हो गया। आइए अब सॉल्व करते हैं। यहाँ एलसीएम ले लेंगे, इधर हो जाएगा 360 equal to v plus 5, LCM 360 minus v upon v, cross multiply 360 v equal to v plus 5, 360 minus v, multiply 360 v, 360 v minus v square, 5 से मल्टीप्लाई फाइव ज़ीरो ज़ीरो, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, थर्टी का थ्री कैरी एटीन और माइनस फाइव वी बेटा, ठीक है बेटा। आइए आगे देखते हैं। अब ये थ्री सिक्सटी वी इधर भी है और थ्री सिक्सटी वी इधर भी है बेटा, तो दोनों में सेम साइन है इसलिए कैंसिल हो जाएगा। हमको इधर मिला क्या? Minus v square minus five v plus eighteen hundred, multiplying minus on both side, v square plus five v minus eighteen hundred. अब हमको ऐसे दो नंबर आइए जिसको मल्टीप्लाई करने पे एटीन हंड्रेड आ जाए और माइनस करने पे फाइव वी आ जाए। आइए देखते हैं, पहले फैक्टराइज करेंगे हम एटीन हंड्रेड का।
हंड्रेड का अलग कर दे रहे हैं, एटीन का अलग कर दे रहे हैं बेटा, इजी हो जाएगा। टू नाइन जा थ्री, थ्री जा थ्री, और ये हंड्रेड का कर दे रहे हैं। Two fifty, two twenty five, five और फाइव, तो हमको मिल गया two three three two two five five बेटा। आइए आगे देखते हैं अब क्या कर सकते हैं हम। तो हमको ऐसे दो नंबर चाहिए जिसको सब्सट्रैक्ट करने पे कितना आए, फाइव we आए। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, थ्री टू जा नाइन, नाइन टू जा एट्टीन और एट्टीन टू जा थर्टी सिक्स। ओके क्लास, ये देखिए फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, हमको फोर्टी फाइव मिल गया। इसके बाद फाइव टू जा टेन, टेन टू जा ट्वेंटी, टू जा फोर्टी, तो फोर्टी फाइव माइनस फोर्टी करेंगे तो हमको फाइव मिल जाएगा और मल्टीप्लाई करेंगे तो एट एट्टीन हंड्रेड मिल जाएगा। V square plus forty five V minus forty V minus one eight zero zero बेटा। यहाँ we common लेंगे, we plus forty five, और यहाँ माइनस फोर्टी कॉमन लेंगे तो यहाँ we plus forty five बेटा। तो हो जाएगा v com v plus forty five common लेंगे, सेकंड ब्रैकेट में क्या बचा we minus forty बेटा। हमने क्या बताया था, जब दो वैल्यू हो दोनों का प्रोडक्ट अगर जीरो के बराबर हो तो सेपरेटली दोनों जीरो के बराबर हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, v plus forty five equal to zero, तो v equal to minus forty five बेटा। तो बेटा जी एक आ गया v minus forty five, v minus forty equal to zero, तो v ओ का हो गया हमारा फोर्टी। तो स्पीड हो या डिस्टेंस यहाँ निगेटिव नहीं होगा, तो v equal to हमारा हो जाएगा फोर्टी, एक हो जाएगा फोर्टी किलोमीटर पर आवर और दूसरा क्या हो जाएगा फोर्टी फाइव। दूसरा क्या है यक्स प्लस फाइव, कहाँ गया हमारा v plus five. तो पहली स्पीड क्या होगी, जब वो था, जब स्टार्टिंग में यूनिफॉर्म वेलोसिटी, तो we one हो गया हमारा forty kilometre per hour, V two क्या था फोर्टी फोर्टी प्लस फाइव, तो we to हो जाएगा फोर्टी फाइव किलोमीटर पर आवर बेटा, forty five kilometre per hour. आइए आगे देखते हैं, आगे क्या बोल रहा है देखिए। Two tap, two water taps together can be fill a tank nine सही थ्री बटा eight hour. The tap of the large diameter take ten hours less than the smaller one to fill the tank separately. Find the time in which each tank separately fill the tank. हमको टाइम चाहिए बेटा। टू टैप, दो टैप है जो मिल के कोई वर्क कर रहे हैं जिसको नाइन नाइन से ही थ्री बटा एट आवर में कंप्लीट कर दे रहे हैं। तो और जो हमारा जो टैप है, लार्जर टैप का डायमीटर है, टेक टेन आवर लेस, क्या कर रहा है, टेन आवर लेस ले रहा है बेटा। What than the smaller one, उसके बाद दोनों के ऐड करेंगे, बताएंगे हम कितना टाइम कौन लेगा। तो मान ले रहे हैं अगर एक यक्स आवर ले रहा है तो दूसरा कितना आवर लेगा, वन अपान वो दो, दूसरा लेगा यक्स माइनस टेन। और यहाँ दूस-, एक चीज़ और समझने वाली बात होगी, यहाँ आता है जब हम कोई वर्क करते हैं P equal to W by T होता है, power is inversely proportional to time. तो हम पावर को अगर करेंगे तो जो टाइम है उसको हम क्या कर देंगे, रिवर्स कर देंगे। हमको क्या पता है, P इक्वल टू होता है बेटा W by T, power is inversely proportional to time. हम मान ले रहे हैं if smaller tank take time x hour, क्या ले रहा है बेटा, यक्स आवर ले रहा है। तो जो लार्जर वाला होगा, लार्जर टैंक, जो लार्जर टैंक होगा वो लेगा एक्स माइनस टेन आवर, ठीक है बेटा। और ये टोटल जो हमारा कितना है, नाइन सही थ्री बटा eight, seventy two upon seventy two seventy five by eight बेटा। हमने क्या बोला, power is inversely proportional to time. तो टाइम का रिवर्स कर देंगे, तो ये जो टाइम है, ये जो टाइम है इसको वन अपॉन कर देंगे, दोनों को ऐड कर देंगे क्योंकि दोनों का सम, तो इसको भी रिवर्स करके बराबर हो जाएगा बेटा। तो फर्स्ट टैंक का टी वन सेकेंड टाइम का power T two equal to total power T. ठीक, यहाँ पी वन कर दे रहे हैं, पी वन पी टू और ये टोटल पावर पी बेटा। और power is inversely proportional to time, तो इसका मतलब टाइम जो है इसको उलट देंगे। तो टाइम यहाँ कितना है एक्स आवर, तो ये हो जाएगा वन अपान एक्स आवर, यहाँ one upon x minus ten और इधर क्या हो जाएगा एट अपान सेवेंटी फाइव। ठीक है बेटा, अब यहाँ ले लेंगे हम L C M, x, x minus ten, x minus ten plus x equal to eight upon seventy five बेटा। ये हमारा x plus x two x minus ten upon इधर x square minus ten x eight upon seventy five. Cross multiply seventy five two x minus ten equal to eight x square minus ten x बेटा। इधर देखते हैं सेवेंटी फाइव टू फाइव जा ten two four fifteen x minus seven fifty eight x square minus eighty x. सब वैल्यू इधर लेके आ जा रहे हैं, eight x square minus eighty x minus one fifty x plus seven fifty बेटा। ये कितना हो जाएगा eight x square minus zero zero हो गया थर्टीन और ये टू और ये प्लस सेवन फिफ्टी। इसको हम चाहेंगे तो टू से डिवाइड कर टू कॉमन लेंगे, फोर भी कॉमन लिख सकते हैं आई थिंक। ये फोर फाइव जा हो जाएगा, ये फोर से नहीं कटेगा, टू से सब कट जाएंगे बेटा, तो हो जाएगा four x square minus one one five x plus two three जा सिक्स, टू सेवन जा फोर्टीन फिफ्टी। तो ऐसे दो नंबर हमको चाहिए जिनके मल्टीप्लाई करने पे इधर देखते हैं three seven five into four, four five जा ट्वेंटी, फोर सेवन जा twenty eight, thirty, two carry और ये फोर्टीन हंड्रेड। मल्टीप्लाई करने फोर्टीन आए हंड्रेड और ऐड करने पे वन फिफ्टीन। फोर्टीन हंड्रेड को क्या बताया था, ऐसे ही पहले फोर्टीन का देख लें फिर हंड्रेड का देख लें, क्योंकि दोनों मल्टीप्लाई ही है बेटा। सेवन मिल गया, हंड्रेड का क्या हो गया, हंड्रेड का तो आपको पता ही है, अभी पीछे किया था ट्वेंटी फाइव फाइव फाइव।
तो हमको मैक्स कोशिश करना पड़ेगा जानने के लिए। तो फाइव सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट टू जा फाइव, फाइव जा फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव और फाइव टू जा टेन, टेन टू जा फाइव टू जा टेन, टेन टू जा ट्वेंटी, ट्वेंटी टू जा फोर्टी, फाइव फाइव जा फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, एक मिनट, ट्वेंटी फाइव। तो बेटा ये मल्टीप्लाई करने पे फिफ्टीन हंड्रेड आएगा, पाँच पच्चीस पच्चीस, पच्चीस चौका सौ और प्लस पंद्रह, तो हमको क्या मिल गया factorisation, four x square minus hundred x minus fifteen x plus three seventy five बेटा। आइए इधर देखते हैं, फोर एक्स स्क्वायर था बेटा, तो उसमें से हम फोर एक्स कॉमन ले लेंगे तो कितना आएगा, एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव, और माइनस फिफ्टीन कॉमन लेंगे तो इधर आ जाएगा एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव। अब x minus twenty five, x minus twenty five common ले लेंगे, ध्यान से देखिए x minus twenty five, x minus twenty five, तो x minus twenty five common ले लिए तो क्या बचा, फोर एक्स माइनस फिफ्टीन बेटा इक्वल टू ज़ीरो है। तो ये यक्स एक बार x equal to twenty five आएगा और एक बार x equal to fifteen by four आएगा बेटा। तो उसके बाद यक्स की वैल्यू रख देंगे, यहाँ माइनस टेन रखेंगे, अगर जो लार्ज, इस लार्जर टैंक की बात हो रही है तो यहाँ माइनस जब टेन रखेंगे तो वहाँ जो टाइम है ये क्या आ जाएगा, यहाँ यक्स माइनस टेन कर देंगे तो लार्जर टैंक का टाइम आ जाएगा, जो हमारा क्या आ जाएगा, देखिए x equal to fifteen my four minus ten, तो आएगा fifteen minus forty upon four, तो हमारा ये आ गया माइनस फाइव और ये two, minus twenty five by four. Time is never be minus twenty five by four, minus never be negative, so ये, ये वाली वैल्यू नहीं होगी यक्स की। अब x equal to twenty five, तो यक्स वन ट्वेंटी फाइव हो गया हमको, किसका, स्मॉलर का। लार्जर का क्या हो गया, टी, टी टू क्या हो जाएगा, x minus ten, twenty five minus ten, तो आ जाएगा फिफ्टीन आवर बेटा। आइए इधर देखते हैं, An express train take a one hour less than a passenger train. जो एक्सप्रेस ट्रेन है वो पैसेंजर ट्रेन से वन आवर लेस टाइम ले रही है। Train to travel 132 kilometre between Mysore and Bangalore. Bangalore और मैसूर में one kilo one thirty two travel करने के लिए एक घंटा कम ले रही है टाइम। ठीक है बेटा। And consider without taking into consider the time they stop intermediate intermediate station, वो कहीं पे रुक नहीं रही है। If the average speed of the express train is 11 kilometre hour more, अगर 11 किलोमीटर मोर कर दिया जाए, the time taking of the passenger train, find the average speed of the time. तो वही वाली हाल है, टोटल डिस्टेंस का अगर यूनिफॉर्म जो स्पीड है या एवरेज स्पीड जो है, एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड क्या है बेटा, अगर एक्स है तो दूसरा स्पीड क्या हो जाएगा, सेकंड स्पीड या we to कितना हो जाएगा, x plus eleven kilometre per hour. और डिस्टेंस तो हमको पता ही है, डिस्टेंस कितना है बेटा, distance equal to 132 kilometre. तो वी, अ, क्या हमको टाइम मिल जाएगा, टाइम, टाइम इक्वल टू पहले ही मैंने बताया डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस क्या है 132 किलोमीटर पर आवर किलोमीटर, और स्पीड हो गया यक्स। तो हम क्या करेंगे, speed equal to distance into speed equal to distance upon time, time equal to, time equal to speed into, नहीं sorry, distance equal to speed into distance equal to speed into time, speed into time, distance, distance equal to speed into time, distance equal to speed into time. Speed कितना है बेटा, यक्स आवर, जब नहीं sorry x plus eleven, x plus eleven hour हो जा रहा है, जो टाइम कितना हो जा रहा है 132 अपॉन यक्स माइनस वन, और डिस्टेंस तो हमको पता है 132 kilometre. LCM x plus eleven, 132 minus x, cross multiply 132 x बेटा, यहाँ से एलसीएम लेंगे 132 माइनस यक्स अपान यक्स, तो ये वाला यक्स इधर मल्टीप्लाई कर दिया हमने। आइए इधर देखते हैं, 132 x minus x square, 132 x minus x square plus 132 into eleven, और ये minus eleven x equal to one thirty two x. इधर भी वन थर्टी टू है, इधर भी one thirty two, same sign है, ठीक है, कैंसिल हो गया। अब बचा कितना, minus x square minus eleven x plus one thirty two into eleven equal to zero. तो हम क्या करेंगे, माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे both side, multiplying minus on both side, तो ये माइनस भी प्लस हो जाएगा, ये भी प्लस हो जाएगा, और जो प्लस है वो माइनस हो जाएगा। माइनस से मल्टीप्लाई करने पर साइन क्या होती है, चेंज हो जाती है। तो हमको ऐसे दो नंबर चाहिए जिनके मल्टीप्लाई करने पे इतना आए और, अ, सब्सट्रैक्ट करने पे इतना। आइए देखते हैं वन थर्टी टू किसका फैक्टर है, one thirty two, two six ज़ा टू सिक्स ज़ा two thirty three, three eleven, two two three eleven और एक इलेवन पहले से है बेटा, ठीक है, एक इलेवन यहाँ पहले से, इलेवन टू जा इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, और ये इलेवन टू जा ट्वेंटी टू और ट्वेंटी फोर मतलब forty four, forty four minus thirty three, x square plus forty four x minus thirty three x और minus one thirty two into eleven है बेटा। यहीं पे कॉमन लेंगे क्योंकि पेज टर्न हो जाएगा तो आपको थोड़ी दिक्कत होगी। यहाँ से x, x plus forty four हो जाएगा, कॉमन लेंगे, यहाँ माइनस थर्टी थ्री कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ माइनस माइनस अभी पीछे ही बताया था, माइनस माइनस क्या होता है हमारा, प्लस हो जाता है। माइनस कॉमन लेते हैं, ये देखिए कॉमन कैसे लिया जाता है ये समझिए, माइनस इंटू माइनस क्या होता है, प्लस होता है, ठीक, और माइनस इंटू प्लस माइनस होता है, तो और minus into plus into minus minus होता है, और प्लस इंटू प्लस प्लस होता है बेटा। तो हमारा क्या है यहाँ पे, माइनस है, तो माइनस इंटू माइनस क्या होगा, प्लस होगा। तो अगर यहाँ से हमने माइनस कॉमन ले लिया, यहाँ से माइनस कॉमन ले लिया, क्योंकि ये वैल्यू माइनस थी, ठीक, ये वैल्यू क्या थी, माइनस थी, तो हमने यहाँ माइनस कॉमन लिया, क्या किया है, माइनस कॉमन लिया है। रिजल्ट क्या था हमारे यहाँ, निगेटिव है। यहाँ से हमने माइनस कॉमन ले लिया तो बचा क्या यहाँ पे, प्लस। तो यहाँ जब हमने माइनस कॉमन ले लिया तो हमारा क्या बच रहा है, प्लस, तो यहाँ क्या बचेगा, प्लस एक्स। फिर यहाँ माइनस है, माइनस है, और हमने क्या कॉमन लिया, माइनस, माइनस कॉमन ले लिया, तो फिर क्या बचा, प्लस, प्लस थर्टी थ्री, तो क्या हो जाएगा, फोर्टी फोर। आइए इधर देखते हैं, यक्स, एक मिनट, तो बेटा एक हम अभी दोनों को हम क्या करेंगे, जीरो के बराबर कर देंगे। तो एक x minus thirty three, x minus thirty three equal to zero, तो x equal to thirty three kilometre per hour और x plus forty four equal to zero, तो x equal to minus fifty four kilometre per hour. तो बेटा जी distance, speed never be negative, इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, x equal to thirty three plus thirty three kilometre per hour. एक दूसरा क्या उसमें एक बताया क्या था, स्पीड को उसने क्या कर दिया था, we to क्या होता है इलेवन कर दिया था, तो we to हमारा क्या हो जाएगा इलेवन इसमें ऐड हो जाएगा। We to कितना हो जाएगा थर्टी थ्री में इलेवन, तो फोर्टी फोर किलोमीटर पर आवर। आइए देखते हैं second question. Next question, sum of the area of two square is इतना। एरिया का क्या फार्मूला होता है बेटा, area of square, area of square, area of square क्या होता है, लेंथ का स्क्वायर, मतलब एक का अगर लेंथ यक्स है तो यक्स स्क्वायर हो गया, दूसरे का लेंथ क्या होता है सेकंड, सेकंड स्क्वायर का एरिया क्या हो गया बेटा y square. Sum of area of two square मतलब x square plus y square equal to four sixty eight metre square. और बोला पेरीमीटर, पेरीमीटर क्या होता है बेटा, पेरीमीटर का फार्मूला क्या होता है फोर एक्स, तो ये हो जाएगा सेकंड वाला फोर वाई, तो दोनों का सम क्या हो जाएगा four x plus four y equal to twenty four. Four common लेंगे तो x plus y equal to twenty four बेटा, तो x plus y equal to six, तो x equal to six minus y. तो हमने x की वैल्यू रख दिया, x माइनस सिक्स वाई का whole square plus y square four sixty eight. अब हमको a square plus b square minus two a b plus y square equal to four sixty eight बेटा, तो ये हमारा हो जाएगा y two y square minus twelve y, two y square minus twelve y minus four sixty eight plus thirty six equal to zero.
ठीक है बेटा, ये two y square minus twelve y और ये हमारा ये माइनस हो जाएगा, ये टू हो गया और ये थ्री हो गया और ये फोर हो गया, इक्वल टू ज़ीरो। टू से डिवाइड कर देंगे तो माइनस सिक्स वाई और ये हो जाएगा हमारा two one six equal to zero. मतलब ऐसे दो नंबर बताइए जिनका मल्टीप्लाई करने पे टू हंड्रेड ट्वेल्व आए, टू हंड्रेड सिक्सटीन आए और सब्सट्रैक्ट करने पे टू वन जा टू ज़ीरो में एट जा, टू फाइव जा टू फोर जा, टू टू जा टू सेवन जा, टू टू जा और थ्री नाइन जा, नाइन थ्री जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व और नाइन टू जा एट्टीन। मतलब eighteen minus twelve, y square minus eighteen y, y square minus eighteen y plus twelve y minus two hundred sixteen equal to zero. यहाँ से क्या कॉमन होगा, वाई, ये हो जाएगा वाई माइनस एट्टीन, यहाँ से प्लस ट्वेल्व कॉमन, तो वाई माइनस एट्टीन बेटा इक्वल टू ज़ीरो। ठीक है, तो ये क्या हो गया, वाई माइनस एट्टीन और वाई प्लस ट्वेल्व, दोनों को ज़ीरो को बराबर कर देंगे। तो एक बार वाई इक्वल टू कितना आ गया, एट्टीन, और इधर y equal to minus twelve, और ये सब क्या है, वाई क्या है, डिस्टेंस है, डिस्टेंस नेवर बी निगेटिव, तो ये इक्वेशन हमारा नहीं होगा। तुमको क्या मिला, वाई इक्वल टू एट। तो जब y इक्वल टू एट तो यक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, यक्स इक्वल टू क्या था हमारा, देखते हैं आइए, यक्स इक्वल टू हमारा था six minus y, just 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 x equal to six minus y, x plus y equal to six, तो x equal to six minus y, तो हमारा हो जाएगा x y, x equal to six minus y बेटा, तो हमारा क्या हो जाएगा, x equal to six minus eighteen, तो यक्स इक्वल टू हमारा आ जाएगा माइनस ट्वेल्व, तो ये तो निगेटिव नहीं होगा, तो ये हो जाएगा हमारा पॉजिटिव बेटा। तो y इक्वल टू एट्टीन और यक्स इक्वल टू ट्वेल्व। तो forty four point three exercise बेटा कंप्लीट हो गई। अब आते हैं हम लोग एक्सरसाइज फोर पॉइंट फोर पे। फोर पॉइंट फोर का पहला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, find the nature of the root of the following quadratic equation if the real root exist, real root exist कर रहा है, फाइंड देम।
Root of the following quadratic equation of the real root exist. आपको पूछना बता रहा है, पहले आपको पता करना है अगर रियल रूट है, पहले बताइए कि रियल रूट है कि नहीं। अगर रियल रूट एग्जिस्ट कर रहा है तो उसके बाद आप उसका रूट निकालिए। तो जाहिर सी बात है एग्जिस्ट करने के लिए हमने क्या होता है, b square n minus four a c is greater or equal to zero. Greater रहेगा तो क्या करेगा, distinct and real, equal to रहेगा तो real and same, real and same. तो बी स्क्वायर ये क्या हो गया, a x square plus b x plus c से हम कंपेयर कर देंगे तो हमारा बी क्या हो जाएगा, माइनस थ्री का होल स्क्वायर। तो माइनस थ्री का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा, nine minus four a c equal to zero. ये हो जाएगा nine minus greater or equal to zero, twenty और ये हो जाएगा फोर्टी। तो ये हो गया माइनस थर्टी वन। ये बेटा जीरो से बड़ा नहीं है, ये जीरो से बड़ा नहीं है तो ये नॉट होगा। तो ये जो रूअल रूट होंगे ये रियल नहीं होंगे, तो ये एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो then root does not, root does not exist, root does not exist बेटा। क्यों, देखिए b square minus four a c, b का स्क्वायर हमने किया, फिर फोर ए सी किया तो ये हो जाएगा four into twenty, twenty into two forty हो गया, तो ये हमारा माइनस आ गया। आइए आगे देखते हैं, आगे क्या है, three x square minus four, तो ये a x square plus b x plus c बेटा, b square minus four a c, b क्या है फोर रूट थ्री का होल स्क्वायर, ठीक, minus b square minus four a c greater or equal to zero होना चाहिए। B square minus four a c, four a three c four, तो ये क्या हो जाएगा हमारा सिक्सटीन इंटू थ्री, ये भी सिक्सटीन इंटू थ्री, ये क्या हो गया ज़ीरो। तो जाहिर सी बात है जब ज़ीरो हो जाता है तो real and same, real and same. तो कैसे निकाल लेंगे हम, x equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. अब क्या हो गया, यक्स इक्वल टू क्या हो गया, ये इतना ज़ीरो हो गया, ये माइनस बी क्या हो जाएगा प्लस Four root three upon two a, two a, a कितना है? थ्री, ये टू से टू गया तो क्या आ गया? Two root three by three बेटा, ठीक। तो दोनों रूट क्या हो जाएंगे? X two root three, x equal to कितने आएंगे? टू, ये by root three into two by root three. अब ये आप सोच रहे होंगे रूट थ्री कैसे आ गया यहाँ पे, क्योंकि थ्री को हम root three into root three लिख सकते हैं। एक्सपोनेंट एंड पावर का एक हमने वीडियो डाला है, अगर आपको थोड़ा दिक्कत हो तो जाके आप पावर और ये रूट वाला कैसे होता है जाके देख लीजिएगा, ठीक, प्लेलिस्ट में है एक्सपोनेंट एंड पावर। तो ये रूट थ्री, थ्री को root three into root three लिख सकते हैं। तो यहाँ जब root three into root three करेंगे तो एक से एक कट जाएगा तो कितना बचेगा? एक रूट थ्री। और किसी भी quadratic इक्वेशन के टू रूट होते हैं, किसी भी quadratic इक्वेशन के टू रूट होते हैं। तो अच्छा ये यहाँ पे ये मिल गया हमको, ठीक है। आइए इधर देखते हैं, ये भी ऐसे कंपेयर करेंगे a x square plus b x plus c से बेटा, b square minus four a c, हमको देखना क्या आना चाहिए, greater or equal to zero, तभी ये बात बनेगी। तो ये हो जाएगा सिक्स का thirty six minus four, four कितना हो गया, ए कितना हो गया टू, और ये सी कितना हो गया three, greater or equal to zero होना चाहिए, ठीक। तो ये thirty six minus four twenty four कितना आ गया हमारा ट्वेल्व, ट्वेल्व आ गया। तो ये क्या है ग्रेटर जीरो, तो real and real and distinct, distinct, ठीक है बेटा, रियल एंड डिस्टिंक्ट है। तो x equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a बेटा, माइनस बी कितना है प्लस सिक्स, बी स्क्वायर कितना है under root twelve upon two a, a कितना है टू, तो हो गया फोर। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, यक्स इक्वल टू एक बार six plus root twelve by four और ये six minus under root twelve by four. इसमें क्या कर सकते हैं, फोर इंटू थ्री, तो फोर कॉमन हो जाएगा यहाँ टू, तो इसको हम लिख सकते हैं six plus two root three upon four, और इधर भी लिख सकते हैं six minus two root twelve upon four. ये क्या हो जाएगा, यक्स इक्वल टू अब क्या आ जाएगा, टू से कट जाएगा तो आ जाएगा two plus root three by two, और यहाँ two minus root three by two बेटा, ठीक है। ध्यान से देख लीजिए, ये ट्वेल्व था, ट्वेल्व को हम क्या लिख सकते हैं थ्री इंटू फोर, फोर जो स्क्वायर रूट होता है, फोर का स्क्वायर रूट बाहर निकल गया तो टू हो गया, फिर ये टू, यहाँ भी two into three, two common ले लिए, सॉरी यहाँ पे थ्री आएगा, टू कॉमन ले लिए, थ्री प्लस रूट थ्री और ये three minus root three, okay बेटा, थ्री प्लस थ्री और थ्री माइनस रूट थ्री। आइए देखते हैं आगे, find the value of k of each following quadratic equation so that the They have two equal root. Equal root होने पे क्या होता है बेटा, B square minus four A C equal to zero, B square minus four A C equal to zero. तो जाहिर सी बात है B square K square minus four A कितना है टू, सी कितना है थ्री इक्वल टू ज़ीरो। तो के स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा हमारा फोर सिक्स ट्वेंटी फोर, नहीं फोर टू जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, फोर ए सी हो गया। अब के इक्वल टू हमारा क्या आ जाएगा, plus minus under root twenty four. तो इसको ट्वेंटी फोर को क्या लिख सकते हैं हम, फोर इंटू एट, फोर हमारा बाहर निकल जाएगा, नहीं, फोर इंटू सिक्स, फोर हमारा बाहर निकल, के को क्या लिख सकते हैं, plus minus six into four, four बार टू बाहर निकल जाएगा तो के इक्वल टू आ जाएगा plus minus two root six, two root six बेटा। आइए आगे देखते हैं, जैसे इसमें भी बोल रहा है, पहले इसको कन्वर्ट करना है, B square minus four, K X square minus two K X plus six equal to zero, ये A X square plus B X plus C equal to zero हो गया। अब B square minus four A C equal to zero, जब रूट क्या हो, सेम हो, तो बी स्क्वायर क्या हो जाएगा, टू के का होल स्क्वायर, तो four K square minus four A कितना है के और सी कितना है six equal to zero, four K square minus four twenty four, six four ज़ा twenty four K equal to zero. अगर हम के कॉमन ले ले रहे हैं, के कॉमन ले ले रहे हैं तो हमको क्या मिल रही है के की वैल्यू, फोर के कॉमन ले ले रहे हैं, के माइनस सिक्स बेटा इक्वल टू ज़ीरो। तो एक बार के की वैल्यू, जाहिर सी बात है जब दो नंबर का प्रोडक्ट जीरो के बराबर हो तो एक बार के equal to zero, four K equal to zero, तो K equal to zero and K minus six equal to zero, तो के इक्वल टू सिक्स। के की वैल्यू एक जीरो आएगी और के की वैल्यू एक सिक्स आएगी। दोनों पे क्या होगा, के की वैल्यू जीरो हो नहीं सकती, के की वैल्यू जीरो हो नहीं सकती। अगर के की वैल्यू जीरो हो जाएगी तो ये Quadratic इक्वेशन नहीं रह जाएगा, तो इसलिए ये नहीं होगा, तो के इक्वल टू सिक्स हो जाएगा। ठीक। If it is possible to design a rectangular mango grove whose length is twice of its breadth and the area is itna, so that it's so it's find its length and breadth. एक रेक्टेंगुलर ग्रूव मतलब पार्क आपको मैंगो का बनाना है, जिसका बोला है अगर जो length is twice of its breadth, जो लेंथ है अगर ब्रेथ को B R E A breadth को हम एक्स मान लें तो लेंथ क्या हो जाएगा two X, and its area is if breadth the area, area क्या होता है बेटा, area of rectangle, area of rectangle L into B, L कितना है टू एक्स, बी कितना है एक्स, इक्वल टू कितना है एट हंड्रेड। तो इसका मतलब क्या है four, two x square equal to eight hundred metre square. ये इधर जाएगा निगेटिव हो जाएगा, two x square minus eight hundred equal to zero. Two common लेंगे तो x square minus four hundred equal to zero. ठीक है बेटा, यक्स स्क्वायर, अब ये जीरो हट, ये डिवाइड हो जाएगा तो जीरो में से किसी भी नंबर को डिवाइड करते हैं तो जीरो आ जाता है, x minus four hundred equal to zero. तो x square minus four hundred equal to x square minus four hundred equal to zero बेटा। तो x square equal to four hundred, x square को हम क्या लिख सकते हैं hundred into two, hundred x square को hundred into four, four hundred को क्या लिख सकते हैं हंड्रेड इंटू फोर, तो ये इसका भी स्क्वायर रूट होता है, इसका भी स्क्वायर रूट। तो यक्स इक्वल टू हो जाएगा plus minus ten into two, x equal to plus minus twenty. जाहिर सी बात है ये डिस्टेंस है तो ये लेंथ है, डिस्टेंस नेवर भी निगेटिव, तो यक्स इक्वल टू आ गया प्लस ट्वेंटी, तो एक ट्वेंटी आ गया, ये क्या हो गया ब्रेथ। तो लेंथ क्या हो जाएगा two x, two into twenty, length हमारा आ गया फोर्टी मीटर। ठीक है बेटा। सेकंड क्वेश्चन है it if the following situation possible is to determine their present age, the sum of age of two friend, sum of two age, अगर टू फ्रेंड है, एक एफ वन और दूसरा क्या है एफ टू, इक्वल टू कितना है two friend is twenty year. ठीक, तो अगर एफ वन को हम यक्स मान लें तो एफ टू क्या हो जाएगा हमारा twenty, F two equal to twenty minus x हो जाएगा बेटा। Four year ago, four year ago मतलब अगर यहाँ एफ वन क्या हो गया था हमारा x, four year ago, four year ago, four year ago मतलब चार साल पहले, तो ये एफ वन का चार साल पहले एज क्या हो जाएगा F one x minus four, तो एफ टू में भी फोर का वो हो जाएगा minus twenty minus x minus four, तो एफ टू कितना हो जाएगा sixteen minus x. Their age is forty eight, product of their is forty eight, product मतलब F one into F two equal to forty eight हो गया, मतलब x minus four into x sixteen minus x equal to हमारा हो गया बेटा फोर्टी एट। आइए इधर देखते हैं, X minus four into sixteen minus x equal to forty eight बेटा, ठीक है। मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं, sixteen x minus x square minus sixty four plus four x equal to forty eight. ये फोर्टी एट इधर चला आएगा और ये फोर है, ये four twenty minus x square plus twenty x minus x square plus twenty x और minus sixty four minus forty eight equal to zero. तो हो जाएगा x minus x square plus twenty x, eight four twelve, one carry eleven equal to zero. अब माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सब जो निगेटिव है वो पॉजिटिव है, जो पॉजिटिव हो जाएगा वो निगेटिव हो जाएगा, प्लस वन ट्वेल्व। ऐसे दो नंबर बताइए जिनको मल्टीप्लाई करने पे वन हंड्रेड ट्वेल्व आया और ऐड करने पे ट्वेंटी आ जाए, कितना होगा? टू फाइव ज़ा टेन, टू सिक्स ज़ा ट्वेंटी, टू टू ज़ा टू एट ज़ा, फिर टू फोर्टीन, टू टू ज़ा फोर टू ज़ा टू फाइव ज़ा टेन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फोर ज़ा टू सेवन ज़ा बेटा। आइए आगे देखते हैं क्या होगा आगे। तो बेटा ये जो इक्वेशन है x square minus twenty x plus twelve, इसको b square minus four a c करेंगे। बी स्क्वायर मतलब फोर्टी, ट्वेंटी का होल स्क्वायर तो हो जाएगा four hundred minus four into a one हो गया और सी क्या हो गया one hundred twelve equal to zero. तो ये हो जाएगा हमारा फोर फोर्टी एट और ये फोर हंड्रेड, ठीक है बेटा, इक्वल टू ज़ीरो। तो ये हमारा हो जाएगा माइनस फोर्टी एट। जब b square minus four a c क्या हो जाए लेस देन जीरो, जब लेस देन जीरो हो जाता है बेटा, लेस देन जीरो तो रूट आर, रूट आर, तो root are distinct and imaginary हो जाता है। क्या हो जाता है? इमेजिनरी। और इमेजिनरी हमको पढ़ना नहीं है, तो ये सवाल बस यहीं तक रहेगा, ठीक है। आइए आगे देखते हैं। If it is possible to design a rectangular park of perimeter 80 metre and area 400 metre square, it's find the length and breadth. क्या बोला? If it is possible to design a rectangular park आपको बनाना है जिसका पेरीमीटर इतना है और एरिया इतना है, तो आपको बताना है पेरीमीटर क्या होता है बेटा, two L plus B equal to क्या है 80।
और एरिया कितना है, L into B equal to four hundred metre square. Equation one, equation two. From equation one, from equation one we get L plus B क्या हो जाएगा फोर्टी, और बी इक्वल टू क्या हो जाएगा फोर्टी माइनस एल। यही वैल्यू हम इक्वेशन टू में बेटा पुट करेंगे। Put this, putting this on this value in equation two, in equation two we get क्या प्राप्त करेंगे आप, L into fourteen minus L equal to four hundred. ठीक है बेटा, ये फोर्टीन एल हो जाएगा और ये L square equal to four hundred, ये सब इधर चले जाएंगे तो हो जाएगा four L square minus fourteen L plus four hundred. देख लें बी स्क्वायर तो हो जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड, सही है। तो अब ये ऐसे दो नंबर हमको बताइए जिनको मल्टीप्लाई करने पे, जिनका मल्टीप्लाई करने पे क्या आ जाए फोर हंड्रेड और ऐड करने पे ट्वेंटी आ जाएगा, ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी, सही है बेटा। हाँ, I think ये हमारा एल माइनस ट्वेंटी का होल स्क्वायर है, ये एल माइनस ट्वेंटी का whole square, L minus twenty का हमारा whole square, A square plus B square minus two A B, L minus twenty. तो हमारा एक बार हो गया L minus twenty equal to zero, तो हमारा क्या आ गया बेटा L equal to twenty, L equal to क्या आ गया हमारा ट्वेंटी, एल हमारा ट्वेंटी आ गया, तो बी क्या आ जाएगा फोर्टी माइनस एल, तो फोर्टी माइनस ट्वेंटी कितना होता है बेटा ट्वेंटी मीटर। I think आपका ये quadratic इक्वेशन जो हमने आगे लिखा था ये फोर पॉइंट फोर है बेटा, तो आपका quadratic इक्वेशन कंप्लीट हो गया है। आगे जो आपको पढ़ना है वो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, सर आप ये लेसन स्टार्ट करिए तो आपको ये लेसन स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, thank you class, आपने यहाँ तक बहुत देखा, बहुत बहुत धन्यवाद। Then like share and subscribe. ठीक है बेटा।